दोस्तों कि आप प्लाश 1012 के स्टूडेंट तो आज की इस टूडियो में आपको सबसे मोश्ट इंपोर्टन जीवन परचे है 2010-2011-2013-14-15-17-18-19 इतने साल यह बोड एक्जाम में आ चुका है मैं आपको बताऊंगा आप यह कैसे जीवन परचे त्यार करो और लाश पर बताऊंगा आप किस तरीके से लिखोगे कि आपको फुल मार्क्स मिलेगा तो आप इस वीडियो को एक शकन क्लेवी स्कीप बत करना अगर आप एक क्लाश 10-12 के शुडेंट तो आपको इसको वीडियो को एक दम अन तक देखना है और मैं बताऊँगा कि इस तरीके से आप कौन से step follow करोगे कि आपको जीवन परचे में full marks मिलेगा ठीक है तो start करते हैं सबसे पहले आपको जीवन परचे जिस भी राइटर का लिखने रहे कभी कभी तरीका ठीक है आपको इतने point add करने पड़ेंगा ठीक है नाम जन अब सबसे पहले यहां पर लिख दो महा देवी वर्मि महें आपको इनका लिखना है ठीक है अब आपको इनका जन्मिस्थान पता रहना चाहीं तो आपको इनका शुर्ट connection audio जन्म स्थान है थीक है तो इसे भी हम दो लिख देता है फरुक का बात अब आपसे क्या नेक्स्ट पॉइंट क्योंकि मृत्यू भी बहुत इंपॉर्टेंट है मृत्यू का डेट किस वर्स में हुआ अब इनका माता का नाम आप सभी को पता है श्रीमती हेम रानी की माता का नाम है तो यह है ठीक है माता का नाम हो गया पीता का नाम गविंद सहाय वर्मा जी था इंका भी लाम लिख दो स्री गोविंद सहाय वर्मा क्लियर है अब अच्छा प्रारंबिक सिच्छा और उच्छे सिच्छा भी यह बहुत इंपोर्टन्ट आपको जीवन पंचे में नोट डाउन करने के ठीक है तो इनकी प्रारंबिक सिच्छा इंदौर में हुई थी आपको ऐसे याद कि आपको सब पॉइंट याद रहे ठीक है और उच्छे सिच्छा इंकी प्रयाग राज इलहाबाद में ठीक है अच्छा इंकी कृतियां यह सबसे मोस्ट इंपोर्टन पॉइंट है जीवन परचे में ठीक है जो भी इनकी कहानी रचनाएं आपकी लेक जो भी इन करेगा आप सिस सभी कहानी हो या कविता हो या कोई भी इनकी जीवनी हो ठीक है यह सब इनकी कृतियां में आ जाएंगे तो इनकी प्रमुक कृतियां है वो निहार है और रशीम आपको जिटना याद है आप उतना लिकुगा तो आप के लिए बेटर रहेगा ठीक है निर्जा दीप सिखा यह पॉइंट अगर आपको याद रहेंगे तो आप बहुत असानी से इंग के जीवन पर चलिख सकते हो अब कैसे लिखूगे मैं बताता हूं ठीक है सबसे पहले आप इसमें लिख सकते हो हिंदी साइथ में आधुनिक मीरा के नाम से प्रसित कवीत्री एम लेखिका महादेवी व ठीक है उसमें से एक कना रहता है तो उसको पता चलेगा कि अच्छही महादेवी वर्मा के बारे में लिखा हुआ ठीक है फिर लिखोगे महादेवी का जन्म वर्स 1907 में उत्तर प्रदेश के फरुकाबाद सहर में हुआ ठीक है लेको बच्चों जो जीवन परचे होता है उ एक कौलेज की प्रदाना चारतें और इनके नाना जी को भी ब्रजभासा में कविता करने की रूची ती ठीक है जो इनके नाना जी तेंके माता की गुडों का महादेवी पर गहरा प्रभारपड़ा इनकी प्रारंबिक सिठ्चा इंदोर में ठीक है और जो उच्च इस इhtे लहां वो प्रयाग राज में इंका जिवन काफी संघर्स में रहा थीक है मतलब काफी कठनाई रूब्या इनकी ढुआ है तो इनकी रचनाय पूरे भारत में प्रसिद्ध यूय लिखे बार पूरे भारत में प्रसिद्ध goes ठीक है फिर नेक्ष लैन आप लिखतोगे इनकी प्रमुक्रचना निहार रश्यम निर्जा सांद गीत दीप सिखा है और इस महान कवित्री की मित्यू 1987 हो गई में हो गई ठीक है अब आपको इतना ही लिखना है बहुत जादा आपको इसमें बाखेडा नहीं करना है कि बहुत आप याद कर लो फिर सिंपली आप लिखते जाओ ठीक है आप कहीं पर भी नहीं भूलोगे और नहीं आपका एक जंग भी मिश्टेक होगा ठीक है और जो मैंने पॉइंट बता है इन सबको हाइलाइट करोगी तो आपको फुल मार्क्स मिलने के पूरे चांसे से ठीक है में आपको सभी विश्यों के नोट्स, वीडियो, इंपोर्टन कोश्चन, लास्ट येर पेपर और बचे हुए महिने में आप किस तरीके से सभी विश्यों के तयारी करें सब कुछ पताया जाएगा तो जाइन करने के लिए दिये गए वाट्सप पे कॉंटेट करें